आप सभी का हमारे चैनल shiv katha upay पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों आप सभी जानते हैं 10 सितंबर दिन रविवार को भाद्रपद माह शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि है। यह एकादशी अजा एकादशी के नाम से जानी जाएगी। एकादशी तिथि भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी को समर्पित मानी जाती है। एकादशी तिथि पर यदि आप महादेव और माता लक्ष्मी की असीम कृपा चाहते हैं, भाद्रपद माह के इस रविवार पर एकादशी तिथि पर यदि माता लक्ष्मी को अपने घर में आमंत्रित करना चाहते हैं, श्री हरि विष्णु को प्रसन्न करना चाहते हैं, तो महादेव को प्रसन्न अवश्य करें। महादेव को प्रसन्न करने से महाकाल आपकी सभी कामनाओं को पूर्ण करेंगे। शाम के समय प्रदोष काल में आपको दो चौमुख दीपक तैयार करने हैं और दो ही पीले वाले कनेर के पुष्प आपको ले लेने हैं। खासकर स्त्रियां इस उपाय को अवश्य करें। इस उपाय को करने से घर में सुख समृद्धि आएगी और धन की बरकत होगी, पति की दीर्घायु होगी और घर में चारों तरफ से धन एकत्रित होगा। इस उपाय के लिए आपको चौ चार बातियों वाला यानी कि चौमुख दीपक तैयार करना है। आप चाहें तो मिट्टी का ले लें या आटे का दीपक बना लें। चार बातियों के दो दीपक शुद्ध घी के साथ तैयार करें और शाम के समय प्रदोष काल में दो पीले वाले कनेर के पुष्प लेकर महाकाल के मंदिर चले जाना है। एक दीपक महाकाल के समक्ष में, महादेव के समक्ष में लगाकर दो पीले वाले कनेर के पुष्प महाकाल को अर्पित कर देने हैं, महादेव को अर्पित कर देने हैं कामना कहकर। और जो एक दीपक बचा है चौमुख वाला, उसको अपने घर के मुख्य द्वार पर आपको जलाना है। जब आप घर से बाहर निकलते हैं तो अपने सीधे हाथ की तरफ दीपक को जलाएं। कहते हैं शाम के समय प्रदोष काल में हम इस उपाय को करते हैं तो महादेव भी हमसे प्रसन्न होते हैं और घर में धन की बरकत होती है। वीडियो अच्छा लगा, उपाय पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।